आज पहुंचे हम वाहिगुरु डेरी लुधियाना Tajpur Road. विशाल जी अमित जी हैं जो डेयरी को चलाते हैं। नागपुर के लिए इन्होंने दस गाय भेज रहे हैं जो पैंतीस से लेकर पैंतालीस लीटर तक दूध देने वाली हैं रोज़ाना। तो बात करते हैं इनसे कि कौन से टीके की हैं, कौन सी ब्यांत में है और क्या इनका दाम है। ये गाय दिखा रहे हो,
हाँ जी,
हाँ जी, बहुत अच्छी, बहुत अच्छी गाय है।
बहुत ऊंची है। तो एक तो कहते हैं ना ऊंची है, हाइट वाली है, तो ये कहते हैं बहुत ऊंची है।
हाँ जी, बहुत ज़्यादा अच्छी है।
तो कितना दूध देने वाली है?
ये इसने फर्स्ट लैक्टेशन में फोर्टी लीटर दिया है।
अच्छा,
अभी फोर्टी फाइव से फिफ्टी तक जा सकती है। फिफ्टी का ऐसे कोई कॉम्प्रोमाइज़ परफेक्ट नहीं है, बट फोर्टी फाइव की डील दी है।
कितनी एज है इसकी?
इसकी चार साल, फोर इयर्स, सेकंड में है,
चार सेकंड में है,
प्योर दूसरा बेहतर है जी,
पूरे दांत है,
पूरे दांत है।
ब्याने वाली है ये।
नहीं ब्याह गई है, प्रेग्नेंट ली थी, इधर ही अपने पास आके ब्याही है।
हाँ, क्या दिया इसने?
मेल काफ दिया,
मेल काफ दिया।
तो कौन से टीके की है?
ये खुद गैबे की है, आगे उसको क्राउन लगा हुआ था, लेकिन लगा प्लेन ही था।
हम्म हम्म
किसान ने बोल के दी थी कि इसको प्लेन ही लगा है, लगा इम्पोर्टेड है और खुद गैबे की है। बहुत अच्छी, इसकी माँ का भी सारा रिकॉर्ड हमने चेक किया था, बहुत अच्छे इंजेक्शन की है।
काफ़ी पुराने फार्मर के पास थी, फिफ्टी प्लस का।
कितना इसकी माँ का क्या रिकॉर्ड था? फिफ्टी प्लस का था।
फिफ्टी प्लस। हाँ जी,
हाँ जी, हाँ जी, ये आठवीं दसवीं जनरेशन में है गाय।
जिस फार्म से ली है ना,
सभी गायें इतनी हाइट वाली है उनके पास।
हम्म क्या दाम में?
हाँ जी,
नाइनटीन नाइन्टी सेवन में फार्म चालू किया था उन्होंने।
संतानवे में।
हाँ, संतानवे में।
क्या दाम की है?
ऐसे पांच गायें इकट्ठी ली है वहाँ से हमने।
कितने की?
पांच गायें हमने ली है चार लाख अस्सी हज़ार रुपये की। अगर इसकी अकेली को काउंट करें तो एक लाख चालीस हज़ार की है ये, एक चालीस की है।
एक चालीस की। यार तुमने भाव बहुत बढ़ा दिए।
नहीं, बिल्कुल नहीं बढ़ाए। गायें तो ये डेढ़ की भी सस्ती है।
कितनी फीड देनी होगी इसको?
इसको चौदह किलो फीड देनी चाहिए, चौदह किलो देनी चाहिए।
चौदह किलो। ग्रीन पाउडर
ग्रीन पाउडर भी मतलब साइलेज चाहिए बीस से पच्चीस किलो, साथ में ग्रीन पाउडर चाहिए दस से बारह किलो। वो नाइट के टाइम आप दे सकते हैं ग्रीन पाउडर, मतलब ट्वेंटी फोर आवर फीडिंग चाहिए इसको।
नहीं, जैसे मतलब कि दूध की खपत बढ़ रही है तो जितना दूध ये दे रही है उस हिसाब से इसका भाव महंगा है या नहीं?
हाँ जी बिल्कुल। नहीं, सस्ती है, बहुत सस्ती है। चार महीने में अपना पैसा पूरा कर लेगी गायें, पाँच महीने में कर लेगी, चार महीने में कर लेगी। अगर फीमेल काफ दे देती तो आज इसकी बछड़ी तीस हजार रुपये की काउंट होती।
तो जिसने खरीदी है वो आया नहीं क्या?
नहीं, खुद देख के लिया जी उन्होंने, बिल्कुल पेमेंट करके।
चला गया, पेमेंट कर गया,
पहले भी बीस गायें ले गए थे वो।
तो उसके टाइम पे ब्याह गई थी,
पहले भी बीस का ले।
नहीं, उनके इधर रहते गाबन थी।
तो इसने कितना दूध निकाला? वो
अभी तो सुबह निकाला बारह चौदह लीटर इसकी खीस निकाली, जो
खींच निकाली।
मतलब पच्चीस अच्छा।
पहले टाइम पहले टाइम बारह चौदह लीटर निकाला।
वो तो अभी निकालोगे भी कम।
बिल्कुल अभी तो खाली नहीं करेंगे इसको,
अडर की शेप
वहाँ के टेम्परेचर में चलेगी?
बिल्कुल चलेगी जी, कोई फर्क नहीं। टेम्परेचर का इन गायों को क्या फर्क है, टेम्परेचर अपने हाथ में है।
कोई फ़र्क नहीं अंकल, आखिर फोर्टी एट फिफ्टी में यहाँ पे भी रही है।
हाँ।
अगर आपका फार्म अच्छा है, स्ट्रक्चर अच्छा है, तो 10 डिग्री तक तो टेम्परेचर आप खुद कम कर सकते हो। जैसे आगे गर्मी है, अगर बाहर का 45 है तो शेड के अंदर 35 रहेगा, वो आपने मेंटेन करना है, फोगर लगा के, फैन लगा के, और उसको अच्छा साफ सुथरा माहौल दे के।
नहीं, जितनी उमस देंगे उतनी सुनता फिर बीमारी भी आती है।
हाँ जी बिल्कुल आती है जी, हुमस से ही आती है। ऐसे है ना, गाय को खाना चालू रहना चाहिए, गर्मी से दूध का कोई अंतर नहीं पड़ता, गर्मी नहीं कुछ कहती, आपने माहौल देना है जानवर को। अगर आप 10 डिग्री टेम्परेचर नीचे लेके आ रहे हो, गाय अपना खाना चालू रख रही है तो दूध में अंतर नहीं पड़ेगा। गर्मी की वजह से जानवर खाना कम करता है तो दूध का अंतर पड़ता है।
तो अमित जी,
हाँ जी,
ये ब्याने वाली है,
ब्याह चुकी है, प्रेग्नेंट ली थी, बहुत अच्छा अडर है।
ऑर्डर बड़ा इसका।
इस गाय की एक स्पेशलिटी रही है, ये गाय प्रेग्नेंट हमने ली थी, गाय की डील होते आज पाँच दिन हो गए और तीन दिन तो हमने इसकी प्रेग्नेंट की मिल्किंग देखी है खुद। प्रेग्नेंट की एक टाइम की आठ नौ लीटर की इसकी मिल्किंग सुबह शाम की हुई है, उसके बाद गाय की डिलीवरी हुई है।
हम्म।
सेक्स सीमन बोला था उन्होंने हमें, पाइपर का, खुद स्ट्राइकर की है और फीमेल काफ दिया है इसने। बहुत अच्छी गाय है, देखने में सेकंड लगेगी, बस फर्स्ट लैक्टेशन है।
तो प्रेग्नेंट में आपने इतना दूध कैसे निकाल लिया?
गाय है ही बहुत दूध वाली अंकल, इसको अपना ऑर्डर नहीं संभाला जा रहा था।
कितना दूध देने वाली है?
मेरे पास फोर्टी लीटर फर्स्ट लैक्ट, चालीस लीटर पहले लैक्टेशन में मेरे पास इसकी वीडियो है मिल्किंग की, प्रेग्नेंट की।
चालीस लीटर। हाँ हाँ।
अपने आप ही दूध बह रहा था कंटिन्यू, गाय ब्याह नहीं रही थी। जैसे नौ महीने आठ नौ दिन हम मानते हैं गाय को बच्चा देने का, थोड़ा टाइम ओवर ले लिया था गाय ने।
अच्छा,
हाँ जी, नौ महीने दस दिन से भी फालतू हो गए थे, बारह दिन तेरह दिन गाय ब्यानी मुश्किल हुई हुई थी।
तो कौन सा टीका लगा था इसको?
पाइपर
और
खुद स्ट्राइकर की है।
ऐसा कोई स्ट्राइकर की है ये?
हाँ जी,
क्या दाम की है ये?
ये उन्हीं पांचों गायों में ही है, पांचों में।
पांचों में अकेले का कितना रहेगा?
अकेली का एक लाख दस हजार या एक लाख।
ऐसे रहेगा।
हाँ जी बिल्कुल बिल्कुल है जी, कंफर्म है।
तो चालीस लीटर दूध भी तो है, तो उसको उसका भी लगा लो आप, कम से कम बारह सौ रुपये का हो गया।
हाँ सस्ती है अपनी अपनी नज़र से ये पांचों गाय बहुत सस्ती है,
हाँ, तो छः सौ रुपये का भी अगर खर्चा निकाल लो डेली का तब भी बहुत है।
तब भी बहुत है। और ब्रीड बहुत अच्छी है, पुरानी ब्रीड वाली है।
तो ये कितना दूध देने वाली है?
ये अंकल ये अभी फोर्टी के बाहर ही जाएगी।
ब्याने वाली है।
हाँ जी, नहीं ब्याह गई है, प्रेगनेंट ही लिया है इसने, मेल है जी पीछे, मेल है।
क्या दिया इसने? क्या दिया इसने? मेल। इसको कौन सा टीका लगा था इसको?
ये खुद डी जोन की है, आगे इसको कौन डेनमार्क का लगा था।
हाँ, नहीं तो ए, एक बात है, जब जब सेक्स सीमन से हमको फीमेल मिल जाता है तो फिर सेक्सी मनी क्यों नहीं लगाते हैं?
हाँ डेनमार्क में ना अंकल सेक्सी मन आता नहीं। हाँ जी। हर फार्मर अफोर्ड नहीं करता ना अंकल, पता नहीं कंसीव होएगा नहीं होएगा, ये बहुत दिक्कत आती है।
क्यों क्या है? अच्छा ये भी है।
हाँ सब्सिडी ना आ, कुछ कंपनियों में सब्सिडी है।
हाँ।
अब जो हमारी पीडीएफए है, सही है, उनका डेनमार्क से ज्वाइंट है, सही है, वो तो दे रहे हैं सब्सिडी पे सिमन को, और जो वर्ल्ड वाइड है या एबीएस है वो उनके कॉन्टैक्ट से अभी थोड़ा बाहर है।
हाँ। हम्म। हम्म।
जैसे जैसे कंपनियां आती हैं पीडीएफए साथ जुड़ता है, अभी पूरा वर्क हो रहा है।
अभी पूरा वर्क नहीं हुआ उस पर।
वर्क जैसे कहने का मतलब है ऑफर देती हैं कंपनियां कि ये आप यूज़ कराइए फार्मर्स को, तो रिजल्ट भी बहुत अच्छा है डेनमार्क का।
हाँ।
वैसे बहुत कम आ, मेल आता है, उसमें भी फीमेल ही आता है ज़्यादा।
तो इसका अकेली का क्या दाम होगा?
अकेली अंकल एक बीस एक पच्चीस के गाय है आराम से।
तो जैसे तुम ये सारी भेज रहे हो, अगर कोई मुनाफा देगा तो उसको दे दोगे नहीं वहीं पे?
हाँ जी। नहीं नहीं अंकल, वो तो जो कस्टमर ने ले लिया बात कर लिया कर।
पहले एक एक घुमा रहे थे, अब डबल में घुमा दी।
हाँ जी बिल्कुल। हाँ जी घुमा रहे जी।
तो वो कहते हैं ना वो रफा दफा, फिर पंजाबी में जैसे कहते हैं फहावट, तो दो क्यों घुमाई?
नहीं, रफा दफा वाला मामला नहीं, बिल्कुल फॉरवर्ड नहीं है।
ये लाटपुरी की है।
दो थो नहीं नहीं, थोड़ा सा मैं समझाने की कोशिश कर रहा था।
हाँ।
जो पांच गाय हमने ली है वो गाय तो वैसे बहुत ज़्यादा प्राइस वाली है।
हाँ।
ये हमारी एवरेज कैसे बनी है इन दो गायों की वजह से। गाय ये दोनों बहुत अच्छी है। मैं और भी किसानों को सलाह दूंगा, अगर ऐसी गाय मिले किसी भी वक्त तो लेनी चाहिए।
हम्म।
ये जो भारी वाली है ये पाँच महीने की प्रेग्नेंट है और दस ग्यारह लीटर दूध है, दे रही है, अभी दे रही है।
अच्छा। दे रही है अभी, और वो दूसरी?
और वाइट वाली जिसकी हाइट बहुत है, फर्स्ट लैक्टेशन अभी सेकंड टाइम भी आएगी और वो चार महीने की प्रेग्नेंट है, उसके नीचे बारह तेरह लीटर दूध है।
हम्म। अच्छा, तो अभी ड्राई नहीं की है, तो कब करोगे ड्राई इनको?
और जो बात अभी आप नहीं, अभी ड्राई नहीं की, अभी करवा देंगे। मैंने तो उनको बोला ड्राई करा दो, थोड़ा लंबा रेस्ट मिलेगा तो अच्छा है। जो चार महीने वाली है वो अभी एक डेढ़ महीना उसकी मिल्किंग हो जाएगी।
ये ये कौन सी इलेक्ट्रिशियन की है दोनों?
सेकंड सेकंड हाँ जी, सेकंड की है दोनों,
सेकंड सेकंड की हैं, तो कौन से टीके की हैं ये?
दोनों इंपोर्टेड की है, उसी फार्मर से लिया है जो बेस्ट।
अच्छा, इनकी आ, इनकी मौजूदा आप जो दूध दे रही हैं उस समय की फीड में और आगे चल के जब ड्राई हो जाएंगी फीड में अंतर होगा?
हाँ जी बिल्कुल अंतर है, इनको ट्रांसरक्शन देनी चाहिए।
अंतर तो है।
क्या अंतर होगा?
ट्रांजैक्शन फीड से ना इनका बॉडी स्ट्रक्चर जो इन्होंने मिल्क निकाल दिया है, पैंतीस चालीस अड़तीस छत्तीस देती है ना जब फर्स्ट लैक्टेशन में, जो ट्रांजैक्शन है ना वो तो एक इनकी जो बच्चेदानी की ग्रोथ सही रखता है, सही है, और अडर की अडर की जो क्वालिटीज़ हैं, जो इनकी वेन्स है, उनको मजबूत रखता है। आगे लैक्टेशन में जो आपने मिल्किंग करनी है ना, उसको हम कैसे बोल देते हैं कि पहले में इसने तीस दिया पैंतीस देगी, अट्ठाईस उनतीस क्यों नहीं देगी? क्योंकि इनको ऐसी फीडिंग की जाती है, तैयार किया जाता है कि अगले लैक्टेशन में ये और बढ़े, क्योंकि इनमें ब्रीड है, इनको आप कहाँ तक ले जा सकते हो, उसका उसको मेंटेन करना पड़ता है पहले से।
तुमको प्रोफेसर ना लगवा दें?
नहीं अंकल इतनी तो नहीं, चलो नॉलेज तो है ही है फिर काम करने के साथ साथ।
चलो आ जाओ।
ये दो दिखा रहे हैं।
हाँ जी बिल्कुल जी।
तो ये हाइट में कम आ गई अब।
नहीं बहुत अच्छी गाय है दोनों ये भी।
हाइट तो कम आ गई,
पहले वालों की ज़्यादा ऊंची थी, उनकी ज़्यादा ऊंची थी इसलिए लग रही है हाइट बहुत बड़ी है।
ज़्यादा ऊंची थी। हाँ तो अब फीका फीका लगता मामला।
नहीं बिल्कुल नहीं फीका मामला।
ये कितना दूध देने वाली है दोनों?
दोनों पैंतीस प्लस वाली है जी, दोनों पैंतीस प्लस।
दोनों पैंतीस प्लस है ये। अच्छा, तो कौन सी इलेक्ट्रिशियन की है?
हाँ जी। ये सेकंड सेकंड की है दोनों। ये मैंने अपने से दी है गाय, मैंने खुद पहले परचेस की हुई थी उनके आने से, बाद में उनको दी है मैंने।
हम्म, अच्छा,
हाँ इसमें दो हज़ार नहीं लिया, इसमें दस हज़ार लिया।
हाँ, तो तो कितने दाम की हैं ये दोनों?
<laughs> दोनों एक लाख अस्सी हज़ार की है।
दोनों एक, फिर तो यार कोई वो ठीक ही है।
नहीं गायें अच्छी है अंकल।
वो महंगी है पहले वाली जो तुमने दिखाया फिर तो।
कैसे?
अब ये ये भी पैंतीस दे रही है, वो चालीस दे रही है, पाँच का फर्क है।
आ, हाँ जी मेरे को रीजनेबल प्राइस में मिली थी।
तो रेट का एक लाख का फर्क है।
नहीं अब मिल गई थी मेरे को प्राइस में, अब सही रेट में तो क्या करते हैं।
ये दोनों एक लाख अस्सी हजार की हैं।
हाँ जी दोनों एक अस्सी की, पैंतीस प्लस दोनों।
दूध देंगी सत्तर, सत्तर से ऊपर।
हाँ जी सत्तर लीटर बिल्कुल गारंटी से, सत्तर लीटर बिल्कुल बिल्कुल गारंटी से।
एक लाख अस्सी हजार में सत्तर लीटर डेली हो गया, फिर तो वागो वागो है मामला।
और दो के और दो हजार की जगह पाँच लिया।
अच्छा, पाँच हजार रुपये कमीशन लिया।
हाँ जी। हाँ नहीं कमीशन नहीं लिया, ये व्यापार की है।
हाँ, ये व्यापार की है।
हाँ जी बिल्कुल जी।
तो कौन से टीके की हैं ये?
दोनों इंपोर्टेड की एबीएस की है दोनों।
अच्छा, यार पिछली बार तुमने जानकारी दी थी हमें चिचड़ों के लिए, दी थी ना?
हाँ जी। हाँ जी जी दी थी बिल्कुल।
तो दोबारा बोलो कि क्या है उसके चिचड़ों से क्या परेशानी रहती है?
दो प्रकार के रहते हैं, बेबी सोरिस और बेबी रोस, दोनों ऑलमोस्ट सेम है।
हाँ हाँ हाँ
लेकिन वैसे हमारी सलाह ये रहती है जब भी गाय को चीचड़ पड़ा है तो सबसे पहले परेशानी तो आती है पेशाब का रंग चेंज हो जाता है, गाय में खून की कमी आ जाती है।
हाँ हम्म हम्म
बेस्ट तरीका है आप सबसे पहले लेबोरेटरी कराएं गाय की, ब्लड टेस्ट कराएं, उस हिसाब से गाय की मेडिसिन चालू करें।
हम्म हम्म हम्म
अगर आपने देसी दवाई करनी है साथ में तो देसी क्या है, एक तो साफ सफाई चाहिए, गाय को नहलाना चाहिए, पानी में नीम के पत्ते का रस ले ले, उससे गाय को अच्छी तरह से नहलाया जाए।
हम्म हम्म
दूसरी चीज़ उसके अलावा इनको लस्सी और तारा मीरा देते हैं हम।
उससे भी ठीक हो जाएगा।
हाँ जी हो जाता है जी, लस्सी और तारा मीरा, बेसन शक्कर।
हम्म हम्म
क्या होता है ब्लड कम हो जाता है अंदर से, खून का पानी बनना शुरू होता है।
हम्म
बेरिनल का इंजेक्शन भी ज़रूरी है। और अगर आप साफ सफाई का, मैं तो कहता हूँ वो चीज़ के मौके पे नहीं पहुंचना चाहिए। जो अच्छे फार्मर है, जिनकी डाइट अच्छी है, उनकी गाय को चिचड़ नहीं रहेगा।
क्यों?
चिचड़ बिल्कुल साफ सफाई पे है और डाइट पे है।
अच्छा,
अगर आपकी डाइट में मिन-, फिर बात वहीं पे आती है मिनरल्स पे।
हम्म
अगर मिनरल्स हैं, गाय को ऑयली चीज़ें साथ में मिल रही है, सरसों का तेल दे सकते हैं आप एक वीक में एक बार अपनी डाइट में।
हम्म।
पाँच लीटर तेल डाला या पाँच किलो छः किलो तारा मीरा डाला हर हफ्ते, हर रोज़ भी आप दे सकते हैं तारा मीरा सौ ग्राम पचास ग्राम पर एनिमल, तो कभी चिचड़ नहीं पड़ेगा गाय को।
इसका जितना वजन है तो आधा वजन तो इसके ऑर्डर का ही है।
हाँ जी, अडर का है,
साठ चालीस की रेशो होगी मुझे लगता है।
अडर तो उसने बनाया बहुत है।
हाँ
इसकी भी हिस्ट्री है।
हाँ
एक महीने पहले हम फार्मर के पास गए थे, गाय देखी, ऐसे बात करने लग गए, बोलता कि बहुत अच्छा दूध देती, जैसे नेगोशिएशन कर, नहीं नहीं प्योर है ये, आप खुद गोल्ड क्राउन की है, इसको आगे डेप्सी लगा था, फीमेल दी है, इसने इम्पोर्टेड लगाया था।
हाँ। क्रॉस क्रॉस में है ये? अच्छा। हाँ हाँ।
यही बात चलने लगी, उसने बोला कि चोपड़ा जी बहुत अच्छी गाय है। मैंने कहा यार इतनी हाइट तो है नहीं, तू दूध की इतनी मेरे को प्रशंसा कर रहा है, इतनी बनेगी ये वो।
हम्म।
हम नेगोशिएशन कर रहे थे, जैसे हर बंदा करता ही है। क्या कस्टमर भी साथ में थे महाराष्ट्र के ही, अहमदनगर के। उन्होंने बोला नहीं विशाल जी अभी कच्ची है, पता नहीं बनेगी, इतनी हाइट नहीं है। तो देखो गाय ने रिकॉर्ड ही तोड़ दिया। इस गाय ने ये बताया अगर मेरे में ब्रीड है ना तो वो मैं आपको रिजल्ट नीचे लेके आऊंगी ही आऊंगी।
हाँ ले आई।
ले आई, देख लो। मैं फार्मर की बात पे इतना विश्वास नहीं कर।
कि, कितना दूध कहा जाएगा?
ये अंकल जी इसने 42 लीटर दिया है पहले बेतर में, तो अब ये मेरे ख्याल में 45-50 के आसपास जाएगी।
हम्म हम्म। जाएगी।
इसका अडर तो हाफ रह जाएगा, अभी तो दाबरा भी है उसमें।
कि, कितने दिन में भी आएँगे?
ये तो अभी अंकल सुबह भी आई है, जेर जुर पड़ गई, फर्स्ट क्लास फीमेल दी है इसने, थोड़ी सूजन तो है, हाँ ठीक हो जाएगी।
सुबह भी आई है। तो अभी थोड़ी सूजन थोड़ी सूजन है थोड़ी। अब ठीक हो जाएगी। क्या दोगे इसको?
इसको अभी तो थोड़ा धनिए का वो दे देंगे, आ, पत्ते आते हैं ना, हरा धनिया आता है, वो थोड़ा खिला देंगे, तो थोड़ा एक रेडिमा लगाना पड़ेगा इसको, इंजेक्शन हाँ लगाएंगे, 15 एम एल का आता है, ज़्यादा नहीं देंगे इसको क्योंकि फिर इसका ज़्यादा यूरिन करती है ना, तो इसका पावर कम हो जाता है, मैग्नीशियम कम हो जाता है।
हम्म हम्म हम्म। लगाना पड़ेगा। हम्म। अच्छा तो ज़्यादा यूरिन भी करेगी तब अगर देंगे तो?
हाँ तो भी हाँ जी, बाल तो उतर जाएगी।
हाँ।
आप ह्यूमन में यूज़ होता है लास्ट सिक्स का इंजेक्शन, जिसको किडनी की प्रॉब्लम रहती है ना, उनमें डॉक्टर ज़्यादा यूज़ करते हैं, मेरे फादर साहब को भी लगते रहे हैं वो।
हाँ। हाँ।
तो वो 5 इंजेक्शन लगा दो, रात को लगा दो, सुबह आपको बाल नहीं नजर आएगी, लेकिन उससे गाय कमज़ोर हो जाती है, इसलिए हम ज़्यादा यूज़ नहीं करते उसको।
हम्म। अच्छा। तो इसका दाम क्या है?
ये अंकल 90,000 की लिए है, हाँ जी 90,000 की, हाँ जी।
नब्बे हज़ार। बेची है नब्बे की?
नहीं कस्टमर को ही लेके दिए डायरेक्ट, हाँ जी हाँ जी, 2000 लिया बोल के, हाँ जी हाँ जी।
नब्बे की ले ली। कितना कमीशन लिया? दो हज़ार लिया।
हाँ जी जी।
ये जो आपने गाय दिखा रही है तो ऑर्डर इसका है नहीं।
नहीं, ऑर्डर है, कच्ची है अभी 20-25 दिन की।
बीस पच्चीस दिन लेगी। बीस पच्चीस दिन में आ जाएगी।
हाँ जी, हाँ जी बिल्कुल आ जाएगी जी।
कितना दूध देने वाली है?
35, 30 दिया हुआ है इसने सेकंड।
इलेक्ट्रिशियन कौन सी है? पहले में थर्टी दिया, अब थर्टी फाइव देगी, तो कैसे कहते हो ये बात?
हाँ जी 30 दिया, अभी 35 पे जाएगी। अभी गाय कच्ची है, गाय देखी हुई है पूरी बराबर, किसी व्यापारी ने हमें लेके दी हुई है।
हाँ तो कितने कौन से दाम की है?
ये दाम इसका सही है, कच्ची होने के कारण 65 के लिए।
पैंसठ की।
हाँ जी, पैंसठ के लिए बिल्कुल।
तो दूध जो है पैंतीस देगी, ये वाजिब रेट है।
पैंतीस लीटर बहुत वाजिब रेट में मिली है। हाँ जी, बिल्कुल वाजिब रेट है।
तो वाजिब रेट में तुम क्यों दे देते हो?
नहीं, कच्ची है गाय अभी एक महीने की, यही गाय तैयार होती तो 90 की थी, 85 और 90 की।
ज़्यादा कमा सकते हो।
बिल्कुल कमा सकते, जैसे आपने बोला प्रॉफिट।
कई लोग कमाते हैं बीस बीस पच्चीस पच्चीस हज़ार।
अंकल दो गाय इधर ही बिक रही थी, आपके अभी आगे 10 मिनट गए हैं पहले कस्टमर, दो गाय इधर चालीस हजार बढ़ के बिक रही थी।
हाँ। हम्म। अच्छा, वो व्यापारी तो चला गया और गाय रात में आई हैं और उन्होंने दी है बछिया, तो रख लोगे तो कोई फर्क तो पड़ेगा नहीं।
हाँ जी, बिल्कुल चले गए। हाँ जी। हाँ जी। नहीं नहीं, हमने क्या करनी है अंकल बच्ची है, ये उनका नसीब है, ऐसे रखने लग गए तो दुकानदारी बड़ी जल्दी बंद हो जाएगी।
अच्छा, ये, ये मौसम बदल रहा है, तो मौसम बदल रहा है, इस बदलते मौसम में तो खरीदारी पे भी कुछ प्रभाव पड़ेगा, उनको कैसी खरीदनी चाहिए?
हाँ जी। हाँ जी। उनको ये गाय जो मैंने अभी दिखाई है ना, कच्ची गाय, कच्ची गाय एक महीने की कच्ची ले ले, चार महीने की कच्ची ले ले।
हाँ। हम्म। हम्म।
क्यों कैसे है, जो अभी चार महीने की प्रेग्नेंट पाँच महीने की लेंगे, वो आगे बरसात के टाइम पे आती है, उस टाइम फिर दोबारा एक बार तेजी पकड़ता है बाजार, तो अभी उनको कम रेट में मिलेगी कच्ची गाय और आगे उनको प्रॉफिट होएगा। बछड़ी भी ले सकते हैं और प्रेग्नेंट गाय भी ले सकते हैं।
अच्छा, एक बात और बता दो, अब बदलते मौसम में रेट कम हो रहा है, तो अगर रेट कम हो रहा है तो जो खरीद रहे हैं उनको कुछ नुकसान भी उठाना पड़ेगा?
हाँ जी। ठीक है जी, हो रहा है। हाँ जी। नहीं, कोई नुकसान नहीं।
तो असल में ऐसा कोई आखिर परेशानी होगी तभी तो रेट कम हुआ ना।
नहीं, ऐसी कोई परेशानी नहीं है, थोड़ी ग्राहकी कम हुई है, उसी हिसाब से माल ले रहे हैं। ये तो खरीदारी वाले बंदे ने अपने दूध की रिक्वायरमेंट के हिसाब से गाय खरीदनी है। कई लोग हैं जैसे अभी श्रीनगर है, जम्मू साइड, उनकी तो परचेसिंग ही अभी स्टार्ट होनी है।
अच्छा।
हाँ जी, उधर गायें अभी इस टाइम जाती है जब स्नो हटती है तो।
हम्म। तो ये जो दस गाय तुम भेज रहे हो तो साढ़े तीन और चार कुंटल के करीब दूध देंगी ये।
हाँ जी, बिल्कुल देंगी जी।
टोटल प्राइस कितनी हो गई?
टोटल प्राइस इनकी हुई है आठ लाख के आसपास हुई है।
तो आठ लाख खर्च के चार कुंटल दूध मिलेगा।
हाँ जी। हाँ जी, आठ साढ़े आठ लाख के आसपास है।
कितना खर्चा आ जाएगा इन आठों पशुओं, दसों पशुओं को खिलाने में डेली, डेली का
जितना ज़्यादा जितना ज़्यादा कर ले उतना बढ़िया जी, खर्चा कर ले जितना करना है।
कितना करना चाहिए?
मैं कहता हूँ अंकल चौबीस घंटे फीडिंग करिए, खर्चा काउंट मत करिए।
हाँ,
अगर खर्चा काउंट करिए फिर प्रॉफिट नहीं कर सकते, फिर नहीं कर सकते अगर गिनती किया।
फिर नहीं कर सकते।
अगर नहीं गिनती करोगे फिर जब ये देंगी तो ये भी गिनती नहीं करेंगे।
अच्छा, तो आपके यहाँ रेट कितना बढ़ा है दूध का?
किस चीज़ का?
पंजाब में बढ़ा है कुछ?
दूध का अभी नहीं, थर्टी सेवन है, बढ़ेगा अभी एक दो रुपये और।
कुछ अभी तो ये तो पच्चीस छब्बीस रह गया था पीछे तो, तो अब बढ़ा है, दूसरी स्टेटों में भी बढ़ रहा होगा।
हाँ जी, बिल्कुल रह गया था, बहुत फार्म बहुत फार्म वाले लोगों ने काम छोड़ा। बिल्कुल बढ़ रहा है जी।
हाँ जी,
अच्छी अच्छी गाय बड़ी बड़ी दिखाते दिखाते ये कहाँ आ गए वो?
जर्सी पे आ गए।
जर्सी भी आ गए।
हाँ जी,
तो जर्सी ये फुल ब्रीड में है,
ब्रीड में है खुद, कमजोर अंकल दूध वाली है।
कमज़ोर क्यों है? कितना दूध देने वाली है?
ये अंकल बीस लीटर देगी।
बीस लीटर देगी।
हाँ जी हाँ जी।
कितना दाम है?
दाम भी अंकल ठीक ही है, खुद के लिए एक परचेज की हुई है मंडी से, अपने घर के लिए।
कितने की?
आगे तो इंजेक्शन इसको बढ़िया लगा हुआ है डेनमार्क का, तो फीमेल ही दी है इसने।
हम्म हम्म
तो वो जर्सी हमने पहले ले गए ना गोवा के सीएम साहब, बोलते लेनी लेनी है, अरे चलो कोई बात नहीं ले जाओ।
क्या दाम फिर इसका?
दाम अंकल हमने खुद पैंतालीस की पड़ी है हमारे को घर पे खर्चा डाल के।
बीस लीटर देने वाली।
हाँ बीस लीटर देगी चलेगी जहाँ मर्जी।
तो ये हर जगह चलेगी? तो ये पहाड़ी जो नहीं चलती
नहीं ये पहाड़ी नहीं है, ये अपने व्यापारी से लिए उसके घर की है।
तो इसको क्या दोगे ये तंदुरुस्त हो जाएगी?
ये इसके लिए मिनरल मिक्सचर लाया हूँ मैं, एग्रीमाइन का, वेब बैग का।
अच्छा यार तुम हमको हर बार कहते हो हमने घर के लिए ली है, अगली बार देखते हो उसको बेच देते हो,
हाँ जी। वो बेच नहीं अंकल, फिर कोई ज़बरदस्ती बोले कि नहीं लेके ही जानी, लेके ले जाओ, आप ले जाओ, कोई दिक्कत नहीं है।
तो फिर इसको हम ले जाते हैं। हमारी शुभकामनाएं हैं वाहिगुरु डेयरी के साथ में। विशाल जी हैं, अमित जी हैं, जितनी बढ़िया गाय ये आगे भेजते हैं दूसरे राज्यों में और उससे भी बढ़िया ज्ञान भेजते हैं। हम बहुत इनके आभारी हैं। हमारी संस्था का यही काम है कि हमने ज्ञान बांटना है, दूध बांटना है। तो हमारे बराबर के हिस्सेदार हैं, हमारे इस टीम के सदस्य हैं ये, तो हम इनके बहुत बहुत धन्यवादी हैं। जय हिंद।